नमस्कार, आपके साथ मैं हूं दीपिका। Baba Siddique के जाने के बाद से ही बेसुध से नजर आ रहे हैं उनके बेटे Zeeshan Siddique. पिता और बेटे के बीच में प्यार कई बार होता भी है और कई बार नहीं भी होता है। कई बार पिता कह नहीं पाते और कई बार बेटे भी बोल नहीं पाते अपनी फीलिंग्स को, क्योंकि अक्सर यही कहा जाता है कि मर्दों को अपनी फीलिंग्स नहीं बोलनी चाहिए। लेकिन Baba Siddique और Zeeshan के बीच का जो प्यार था वो ऐसा नहीं था। उनके बीच का प्यार इतना गहरा था कि कई बार पापा और बेटे की कपड़ों के मामले में भी ट्विनिंग देखी गई है, जो कि बहुत कम दिखाई देती है। माँ और बेटे की ट्विनिंग कई बार दिखाई देती है और ये एक बहुत नहीं नॉर्मल चीज़ है, लेकिन पिता और बेटे के एक जैसे कपड़े पहनना ये थोड़ी बड़ी बात हो जाती है। लेकिन आज Zeeshan ने अपने पिता को खो दिया और वो बेसुध से नजर आ रहे थे। सामने पिता लेटे हुए थे और Zeeshan उनको एकटक देख रहे थे। कभी दाएं देखते, कभी बाएं देखते, कभी पिता को देखते। समझ में नहीं आ रहा उन्हें कि कैसे वो रिएक्ट करें। हालांकि जब ये खबर फैली कि उन्हें शूट कर दिया गया है, लीलावती हॉस्पिटल ले गए। लीलावती हॉस्पिटल के डॉक्टर्स ने ये कहा ना तो पल्स है ना ही हार्ट बीट है और ये हमारे बीच नहीं रहे हैं। और उसके बाद ये कहा जाने लगा कि उन्हें गवर्नमेंट हॉस्पिटल ले जाया जाएगा पोस्टमार्टम के लिए। लेकिन Zeeshan ने मना कर दिया क्योंकि वो नहीं चाहते थे कि दो दो गोली खाने के बाद जिस तरीके से उनके पिता ने वहीं पर दम तोड़ दिया ऑन the spot, वो नहीं चाहते कि अब उनके पिता के टुकड़े किए जाएं और वो जो है उस दर्द से गुजरे, उनका शरीर उस दर्द से गुजरे। और आप देख सकते हैं Zeeshan की क्या हालत है। Zeeshan की हालत देखकर आप समझ सकते हैं कि एक बेटे पर क्या बीतती है उसके पिता के जाने के बाद। पिता का साया कितना ज़्यादा ज़रूरी होता है इंसान की ज़िंदगी में और इसे फील किया जा सकता है।